नमो तैसे भगवतो अरहतो सम्मा सम्भुद्धे से सादू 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 हमारे गुर्जी को प्रणा हूँ सादू सादू श्रदावान उपासक उपासी कागन हम लोग इस दर्म चर्चा में या फिर इस कार्यक्रम में हर अफ़ते मज्जिबने काई में से एक सूत्रका अब्यास करते हैं अब तक हमने पिछले सप्ता है सलेक सुत्त का पदेश दिया सलेक का मतलब आप लोगों को समझ में आ गया होगा सलेक ये बहुत ही मिशाल विशेष्ट परंपरा है जिसमें त्यागने का भावाता है सर्वस्वत्यागना जिसे कहते हैं तो उसमें से वो सलेक नाम निकलता है ठीक है तो आज हम सर्चा करेंगे ये सारा धर्म का आरंब जिस कार्य से हैं इस संपुर्ण धर्म का निर्धारन भगवार ने जिससे मुख जिसका आरंबिक कहां गया है उसके लिए कहेंगे इस सूत्र का नाम है सम्मा दिठी सूत्र मज्जिम निकाय का नौवा सूत्र है समझने में थोड़ा सा कठिन भी है परन्तु जितना जितना समझ सकते हैं उतना हम लोग समझने की कोशिश करेंगे धर्म का अभ्यास पुनह पुनह बार-बार सुनने के पश्चाद और फुक्ता होते जाता है इसलिए आने वाले समय में भी इसी सूत्र पर अनेक विक्षुलोग बिन बिन तरह से उत्देश कर सकते हैं परन्तो इस सूत्र में जैसे जैसे बताया है केवल उतना समझने के हम लोग कोशिश करेंगे इस सूत्र का नाम है सम्मादेटी सूत्र बगवान ने धर्म में जितनी भी चीज़े हैं सब में बताया कि इस अंसार से मुक्ति का एक मेव मार्ग है और वो मार्ग है अरियो अठांगी को मगग बगवान बुद्ध जी एकमेव ऐसे जगत में ऐसे वेक्ति हैं या फिर धर्म के उपदेशक है या अंद्रश्टा है गुरु है जिनका आरंभ जिस शब्द से शुरू है उनका समापन उनका जो बुरुक्ति तक का भाग है वो उसी धर्म की देश ना था उनमें परिपक्वता गुद्धत्व के साथ साथ आ गई थी अब उसमें अंतर नहीं आना था वरतमान में जितनी भी लोग है धर्म का उपदेश करने वाले हो या फिर किसी बात को अपने मतावलं भी हो अलग-अलग मत को रखने वाले हो या फिर ऐसा हो सकता है कि बिनन बिनन तरह के जो फिलोसफर जिसने कहते हैं ये लोग हो ये सब लोग अपने बुद्धी को बढ़ाते हुए इनके विचार निरंतर बदलते रहते हैं हम जिनकी शरन में गए उन भगवान गुद्धी का विचार कभी नहीं गजरता जैसा यथार्थ भगवान ने उनकों बोध हुआ है वह संपूर्ण 45 वर्षों तक जाता है हम मनुश्य की तरह नहीं हम आज के वर्तमान के लोगों के तरह नहीं कि जैसे हम लोग जब बिल्कुल युवा आवस्था में आता है तो सोचते है कि मैं अपने जिन्दगी को इस तरह से बनाऊंगा ऐसा इसका धर्म का ऐसा करूँगा वैसा करूँगा जैसे जैसे मै Чृरिटी होते जाती है 35 का होने के बाद जो पहले वादा किया था वो सब बूल गाए अब मैं ये करूँगा अब मीरे तितिया है ये मेरे विचार है इस तरह से जब पच्पन का हो जाता है तब कहता है कि नी नी वो तो सब ऐसा ही था तब तो मैंने मूड़ता में कह दिया पर अब मैं इस तरह से करूँगा अब ये मेरे विचार इस तरह से देखना चाहिए जब सत्तर साल का हो जान तो कहते है कि अरे सब ऐसा है था वो तो बस समय के साथ वो बदलते रहता हम मनुश्यों का सुभाव ऐसा है पुर्ण व्यक्ति जो है उनका ऐसा नहीं होता पुर्ण व्यक्ति भा है जिनका धरम का आरंब जिस तरह से हुआ जिस विचार दरह से हुआ वो अंतिम्तर कुद्य है भगवान गुद्जी की है इसके पीछे कारण है जिस मार्ग पर चलकर निर्वान को पाए है वो मार्ग एक ही है एक ही दिशा से संसार से मुप्त हुआ जा सकता है दूसरा अन्य मार्ग मुप्ति के लिए नहीं है यदि आप में से कोई ऐसा चाहे कि अरे भगवान से भी आज वर्तमान में कहने वाले लोग है सादु सन्यासी है या फिर भीन भीन तरह के उपक्रम बता कर इस मुक्ति को पाए जा सकता है तो ऐसा कुछ नहीं है इस बात को अपने मन में अच्छी तरह से धारन कर दो अतीत में जो बुद्ध हुए उन्होंने भी आर्यश्टाहिक मार्ग का उपदेश दिया हमारे जो भगवान बुद्ध जिनकी शरन में हम गए वर्तमान में बे भगवान बुद्ध जे भी इसी का उपदेश देते हैं आने वाले जो बुद्ध रहेंगे वेवी मुक्ती के लिए यही एक मार्ग दोरासा बता है अलग-अलग दर्शन हो सकते हैं अलग-अलग स्थितिया हो सकती है परंतु मुक्ती के लिए केवल एक ही मार्ग है एक में मार्ग है सत्वों के विशुद्धी के लिए एक में मार्ग है उसमें चार सतिपठान बता है, चार सतिपठान धम्मान उपस्तना में आर्याश्टांगिक मार्ग ही है अंतिममी तो ये आर्याश्टांगिक मार्ग समझने के लिए ही ये जो पहला आर्याश्टांगिक मार्ग का पहला बिंदु है सम्मादिट्टे इस सम्मा दिट्टिका उपदेश भगवान ने इस सुत्र भगवान ने नहीं सारी पुत्र भंतेजी ने इसता अविस्तार किया है ये उपदेश इसतार से आन्दा एवंग में सुतं एकं समयं भगवा सावत्तियं विहरती जेतवने अनाध पिंटिकल साहरा में एक समय पिंटा एक समय जब भगवान भुद्ध जीरह वस्ते में जेतवने विराज मान थे उसी समय तत्रकों आयस्मा सारी पुत्तों भिख्खू आमनते इसे डब सारी पुत्र भंतेजी ने भिख्शुों को आमनत्रित किया सारी पुत्त बंते जी तो जनेती करके कहा है माता की तरह कहा है न तो उन्होंने अपने संपूर बिख्षु संग को निमंत रण दिया कि बिख्षु आओ आउसो बिक्षो आउसो आउ करके तो उन्होंने जवाब दिया जी आउसो करके सारी पुत्र बंदेजी को जवाब दिया तो यह उरा सुत्र किस ने उपदेश किया है सारी पुत्र बंदेजी ने बिक्षो संग को बताया है आयसमा सारी पुतर इस तरह से कहते हैं विक्षो को कहते हैं सम्मादिठी सम्मादिठी ती आउसो वुझ्चती विक्षो ये सम्मादिठी सम्मादिठी कही जाती है कित्ता वतानुको आउसो अरियसाव को सम्मादिठी होती कैसे कोई आर्य श्रावक सम्मय दिठिवान बनता है ये जो सम्मादिठी सम्मादिठी कही जा रही है तो ये सम्मादिठी क्या है चीक है उसके बाद में पूछते हैं कि कित्ता बतानुको आउसो आर्य सावको सम्मादिठी होती आर इश्रावक सम्में दृष्टिवान बनता है उजुगतस दिठी इस दृष्टि से रुजुभाव से आरूर हो गया संपन्न हो गया ऐसा कौन है धम में अविच्च पसादेन समन्नागत जो धर्म के प्रती अचल इश्रद्धा से बन गया है अब उसमें परिवर्टन नहीं आएगा अब उसमें कोई वो स्थीर हो गया है अचल हो गया है वो बिलकुल एक जगह पर प्रतिष्टित हो गया वैसा इंद्रकील की तरह आ गया ऐसा समझे उसमें अभी परिवर्टन नहीं होना अब इच्छ पसादने समझें अगतो इस धर्म में आया हुआ व्यक्ति कैसे कहलाता है करके ये प्रश्ण कौन पूछते हैं तो सारी पुत्वन्देजी पूछते हैं विक्षो से पूछते हैं तो विक्षो लोग क्या कहते हैं कि बहुत दूर से हम सारी पुत्वन्देजी के लिए पास आये हैं आम जो कह रहे हैं दूर तो पिको मयं आउसो आगच्छे आम दूर से हम सारी पुत्वन्देजी के पास आये हैं एतस भसितस अथ्था मन्यातुं इस जो भाशन जिसका जो आम जो कह रहे इसका अर्थ जानने के लिए अच्छा होगा यदि बंते स्वयम ही सारी पुत्व बंते स्वयम ही इसका अर्थ हमें समझाएंगे तब सारी पुत्व बंते जी कहते है सुट्वाभिक्खोधारे संतीति बिक्षू मैं कहूंगा तुम लोग आप वो बिक्षू कहते हैं कि जैसे बंते सारी पुत्व बंते जी बताएंगे तब हमसे वैसे धारं कर लेंगे सारी पुत्व बंते जी ठीक है मैं बताता हूँ जहां से सुनो मन में धारं करो सारी पुत्व बंते जी कहते हैं सम्मादिठी के अलग-अलग कार्ण उसमें 16 भाग है, सम्मादिठी के, यदि किसी को सम्मेक दृष्टिवान बनना है, तो इन 16 तरह से सम्मेक दृष्टिवान बना जा सकता है, ठीक है, ये सारे की सारे एक ही विक्षकी शाखाये हैं ससरे, एक ही विक्षक, कही से भी पकड तो जैसे, जड़ होती है, जड़ का क्या काम है, अलग अलग जगा से भिनन भिनन जल को लेकर आना और उस्सें पत्तों तक पहुचाना, अलग अलग पत्तियों का का यह काम है वो सब एक ही इसमें होता है ना पर देखने में बिने बिने शाखाएं दिखती है अलग अलग दिशाएं दिखती है वैसे ही इसमें सारे इसमें एक जुड़ा है तो सोला तरीके इसमें बताये हैं सारे पुतवन्तिजी ने उसमें से पहला है और ये सहाव को अकुसलंग्च पजानाती अकुशल क्या है उसे जानते हैं अकुसलंग्च पजानाती अकुशल का मूल क्या है आरंब क्या है वो जानते है अकुसलंग्च पजानाती ये कुशल क्या है अच्छा क्या है उन्य क्या है उसे जानते है कुशल का मूल क्या है यानि अकुशल है तो उसका आरंब बिंदु कैसे होगा अकुशल ऐसे उत्पन नहीं हो जाते उसका बीज गई तो भी होगा तो वो जानते कुशल है वो भी ऐसे नहीं जान जाते कोई दानी है जन्म से दानी नहीं है जन्म से दानी नहीं है, जन्म से उसके जो बीज थे जन्म से, वो है उसे, उसका उदय हुआ है, तो कुसल मुलंच पजानाती, इत्ता वता के खो आउसो, अरिय साव को सम्मा दिट्टी होती, इतने धर भरमातर से कोई वेक्टी सम्मेक दिट्टीवान बतता है, इसे जो आप और मैं, हम लोग कहने के लिए कह सकते हैं कि हाँ मैं जानता हूँ, वास्तों में यथार्त भाव से अभी से समझे नहीं, नहीं समझे, हम क्यों जानते हैं, इसमें वो समझने वाली बात है सम्मेक दिट्टी से, तो इसमें कहा गया है कैसे, यह क्या है, तो पानाति पाता, अदिन्ना दाना, कामे सुमिच्छाचारा, मुसावादा, पिसुनावाचा, खरुसावाचा, संपपलापा, अभिज्या, व्यापाद, मित्या दिट्टी, यह जो है, इन्हें कहते हैं, अकुशल्ब, याने, प्रानियों के इंसा करना, चोरी करना, व्यभिचार करना, जूट बोलना, कठोरवाने का बोलना, चुगली करना, बक्वास करते रहना, अभिज्या जो है, यानि दुस्रोप के वस्तो ओपर द्रिश्टी डोरे डगान लगा के रखना, गो, और व्यापाद, क्रोध, और मि अध्या दिप्ठी, या अकुसल है करते हैं, अकुसल का मूल क्या है, या अकुसल कैसे जागते हैं, तो लोभो अकुसल मूलन, ये सब जागने के पीछे, ये प्रानी इंसा, ये सब के पीछे, ये कोई कारण खोजी कि क्यो मैं वेविचारी हूँ, क्यो मैं जूट बोलता ह क्यों मैं लोगों निंदा करता हूं क्यों मैं क्या करते बाते क्यूं करता हूं इसके पीछे का कारण क्या है यह इसको कहते हैं मूलंग क्या है अकुषलमू लोभ हो अकुषलमूलंग ये जो लोभ है वो अकुषल का मूल है दोसो अकुषलमूलंग द्वेश जो है वो अकुषलका मूल है मोह अकुषलमूलंग मोह जो है मूडता है ये अकुषलका मूल है ठीक है इस बात को अच्छी तरह समझ लो तो य मेरा जीवन में बंधा हुआ इसके पीछे कारण ये तीन चीज़े हैं तो भगवान बुद्ध जी हमें कंट्रोल करने के लिए बताते हैं इन बाकी चीज़ों पर पर वास्तों में यथार्दा संपूर्ण समूल निकालने के लिए क्या बोलते हैं तो ये लोग द्वेश और म यानि राग द्वेश omow इसको निकालने के लिए कुरा धर्म जो है इनहीं के समाप्ति के लिए हैं फिर कहा है कतमंग चाओं शुशल ख्या Ein you इनहीं सब चीज़ों से आंने प्रानी इंसा नहीं करता चोरी नहीं करता व्यविचार नहीं करता जूट नहीं बोलता निंदा नहीं करता कठोर वानी का प्रयोग नहीं करता, व्यर्थक की बाते नहीं करता, जो अनभी जालू है, जो अव्यापादी है, यानि व्याकाद नहीं है उसमें, जो सम्यक दिठीवान है, ऐसा अव्यक्ति भगवान कहते हैं, सारी पुत्रबंदेजी कहते हैं, कि वो कुशल है, इस कुशल का मूल क्या है, तो कहा ह अलोभो लोब का नहुना अदोसो देश का नहुना अमोहो मोह का नहुना इसका मूल है जिसमें यह आ जाया उसके धर्मपूर्ण हो जाता है फिर इसमें बताया गया है जब आयशमार यह आरिये श्रावक यह कौन जानता है तो आरिये श्रावक जानता है कि इस तरह से जानता है सो सब्वसो रागानु सयंग पहाय इन सभी के प्रती जो राग का आसरे है इसमें जो बंधन में बंधने वाला भाव है इसे जानकर पटिगानु सयंग पटिविनो दित्वा यह राग को छोड़कर जो क्रोध का घृणा का भाव है उससे दूर करके इसमें हम वही तो कोशते हैं प्राणियों की इंसा करते समय जोरी करते समय यह राग वेशम हो जगाते समय इसमें मैं मेरा अस्मी मैं यह जो भाव है इससे जो दृष्टी से बनी हुई है इनको दूर करने के लिए अविज्यंग पहाय विज्या उपादे अविद्या का प्राहान कर अविद्या को छोड़कर विद्या उत्पन होती है दिठे वदम में दुख संद करो होती है इसी जीवन समाधिक वार होता है तो आप और मैं हम इने केवल पढ़ रहे हैं सीखने की कोशिश कर जिसने जान लिया है वो यह है जानना कि जैसे ही जान गया कुशल मू लको तो इससे क्या होता है राग को प्रहिन किया जाता है क्रोध को प्रहिन किया जाता है और मोह जो है अस्मी जो पहला है इसमें जो बताया गया है तो फिर सारी पुत्र बन्ती जी के लिए पहला धर्म है क्या बताया कुशल और अकुशल इनको देखला कि सम्यक्दिधि में सम्यक तिष्टिवान के लिए पहला धर्म होता है यदि कभिया आप किसी अरहत्व के बारे में सुनो अरहत्व के बारे में तो ये वह सारे की सारे चीज़ों को जान लेगा तो फिर करते हैं कि बंदश बहुत अच्छा तो यही एक में मार गए या और कोई दूसरा है सारी पृत्वान्तिजी करें खिए कि हाँ, एक और हैं सिया उसो, एक और तरीक से इसको बता सकते हैं तो फिर क्या तो कहते है अरे साव को आहा कर जब जब पजाना ni आहार क्या है, खाना, आहर प्रता है है सुब्ब का नाश्ता दोपेर का खाना शाम की जाए राच मार्ग भी जाता है तो क्या है आहार कतमो पनावसो आहारो आहार को जानने मात्र से वह वेक्ति क्या होता है सम्मादेटी से युक्तव हो जाता है ठीक है पिस सारी कुत्व बंदेजी कहते है पिर इसमें कहा गया है क्या कि आहार को जानने से तो यह आहर क्या है? कतमो, पनाऊसो, आहरो यह आहर क्या है? भगवान सारी कुदबंदजी कहते हैं चत्तारो में आऊसो आहरा भूता नंगवा, सत्ता नंगवा, ठीतिया संभवेसे नंगवा, अनुकहाय हम जो खाना खा रहे हैं यह कितने प्रकार का है? चार प्रकार का किसलिए है यह? भूता नंगवा, इस सत्त्व के सीरता के लिए यह जो मनुश्य बना हुआ है जिन-जिन सत्व है इस लोक में निरे के सत्व से लेकर तो अकरेटा का ब्रह्मलोक के सत्व सक्या फिर उससे भी आगे भी सत्व होंगे इन सभी सत्व के लिए आहर चारी प्रकार का है ठीक है? यह मत समझना कि भई निरे में है तो वहाँ बाबी क्यों तो वैसी बन रहा होगा अगर कैसा नहीं जो भी तरह का आहर है वो है ब्रहमलोक में है आशीतल ताओ के दुआ नहीं मिलेगा ऐसा है सभी जगह पर जो आहर है वो इहनी चारत रखा है क्या कहा है कि सत्तानंग ठीतिया सत्व के स्थीरता के उससे मनुष्य उससे सत्व जो है वो बना रहता है इसलिए भूतानंग का है जितने भी जीवित व्यक्ति उनके स्थिति के लिए संभवेसी वानन अनुगाय संभवेसी का मतलब होता है जो अभी उत्पन होंगे उत्पन हो रहे है हो रहे है याने हम भृत्यू के बाद भी जब आगे भी जाएंगे उसके लिए सहायट भी कौन होंगे? ये चार आहार समझे हैं? तो केवल इस शरीर को बनाय रखने के लिए नहीं अपितु इससे आगे जाने के लिए भी ये चार आहार है कैसे? कौन से है ये चार आहार? पहला है कबली कारो आहारो ये जो ग्रास ग्रास बर कौर बना कर खाते हैं एक एक कौर खाते हैं रूटी को तोड़ते हैं सबजी में मिलाते हैं और ऐसा कवल पकड़ते हैं कौर कहते हैं उसे या कवल कहते हैं और उसे खाते हैं इसको कहते हैं कबली कारो आहार कैसे है? ओलारिक होवा, सुखुम होवा, गीला है, सुखा है, जैसा भी है, भावतिक स्वरूप से पकड़ कर खाया जाने वाला आहर, ठीक है, तो उसमें डंप्लिंग्स आ गए है, याने पिर मॉमूस जो कहते हैं, वो भी वैसी है, उसमें बना हुआ है, तो कौर-कौर करके जितना है, चावल में, जो भी मिला कर खा लिया, वो ऐके ग्रास करके खाते हैं, वो, चंमत से भी एदि खाओगे, तब भी एके ग्रास करके खा रहा है, पीने वाले द्रव्य में भी खाओगे तुम तब भी घोट घोट करके ही प्योगे ऐसा नहीं कि जारी लगा देख चानी लगा कर खाण नहीं उसको भी एके करके खाया जाता इसलिए उसे कहा क्या है ओलारी कोवा सुखुमोवा जैसा भी हार हो गीला हो सुखा हो सब कॉल बन जीव जन तुखाने तो वो भी खालो क्योंकि भूत कहा है इसमें भूत यानि सत्व सभी सत्वों के लिए आर समान है सभी सत्वों के लिए आर समान है ठीक है उसके बाद में कहा है यह पहला आर हो गया जो ग्रास बना कर खाते हैं दूसरा आर है फस्सो स्पर्ष स्पर्ष का हर दूसरा है ठीक है कैसे यह जो आख दिख रही है इस आख का इस रूप से स्पर्श हो रहा है जैसे भी मैं तो कैमरे के सामने बैटा हूँ मुझे टीवी में जो कुछ देख रहा है आप भी मुझे वहां से देखी रहे है पर क्या देख रहे है इस शरील कोई देख रहे है न वहां से देख तो यह देखते समय आख का स्पर्श ही हो रहा है इस स्पर्श से पहचान हो रही जाना जा रहा है देखा जा रहा है इसे कहत यह जो स्पर्षक अहर इसा तो काट से सुना जारा है नासि का से गंद सुगंद ले जा रही है जिवां से चखा जा रहा है इस इस जो सारी है रही पर शाहर का रहे है दो जो बर शाहर शाहर तो जितनी यह कामुपता से भोगी जाने वाली चीज़ है उनक으 हम वह क्या कहते है उस पर्श क्या आती है उसके बाद में तीसरा है मनों संचेतना मन में जागने वाली हर एक चिदन की चेतना जो है जितने जितने प्रकार से सोचेगा वो वो उसका स्पर्श है दस मिनिट के लिए जैसे ध्यान में बैठ जाओ तुमारे सांस पर ध्यान देने के लिए बोलो तुरंत मन में जो जो नहीं सोचे थे वो सारे खायाल नहीं आना शुरू हो जाता आना शुरू हो मनकiversary भर के लिए भी चिंतन से परे नएघाना चाहता क्योंकि इसी से सत्व जीवित रचा है सोची चिंतन मन, मनोसंचेतना यहार है मनोसंचेतना विकषित अवस्ता में भी विकषित अवस्ता का चिंतन ही हो रहा है ऐसा समझे लोगई तभी वो है चाउथा है विन्यानं चतुत्तं विज्ञान ये चाउथा हा रहा है विज्ञान क्या है? तो संसकार के द्वारा उत्पत्ति के लिए जो आगे के विचार के लिए होने वाला बीज जो है उसे कहते है विज्ञान आगे के जन्मे के लिए होने वाला जो बीज है उसे कहते है विज्यान तो विज्यान के यहां से तो जब कहते हैं ना कि मनुष्य लोग में मरने के बाद क्या आगे जाता है तो विज्यान ही आगे जाता है ये विज्यान साथ कुछ साथ मिले के जाता है कर्म, सुख, दुख, आदि सब के कर्म क्योंकि उसी के परिविपाग से बना ऐसा है ये चार प्रकार का विञ्यान है इसमें इसका आहर क्या है तो इसका समुदय कैसे होता है ये कैसे बनता है तो पिर कहा है तन्हा समुदया तन्हा के कारण ही ये बनता है ये जो भोजन जितना भी है तृष्णा के सहारे ही है तृष्णा के सहारे है पर कलका ही तो प्रश्णा है हमारा मेकप के बारे में हमने पाथ चीज़ हो कि तृष्णा के सहारे है इसमें गलत नहीं तो वो जो है वो है हम आखों के संदरता के लिए आखों को अच्छा देखने के लिए अपने आखों को अच्छा देखने के लिए हम सौंदर्य की चीज़ें इस्तमाल करते हैं चाहे पुरुश हो चाहे स्प्री हो वो है आहार त्रिश्णा के कारण ही आहार बेदा होता है तन्ना समुदया आर समुदयो तन्ना के निरोधोने तन्ना के खतम हो जाएगा तो हमारा काम ये नहीं कि उसको दूर करे हमारा काम है तृष्णा को दूर करे तृष्णा को दूर करने का एक ही रास्ता है क्या है अरियो अठांगिको मंगो इस पूरे सूत्र में आर्यश्टंग इकमार के अलावा कुछ नहीं बताया है तो अपने मन में, मस्तिश्क में, मानस पटल में, दृष्टी के सामने, रिदय में, सांस में यही बात बिठा दो फिट कर दो कौन सी? यदी सुख पाना है, मुक्त होना है, जन्मवरन के फेरे से बाहर पढ़ना है तो क्या है? आर्यश्टंग इकमार, इस लोग में दुसरा कोई मार्ग नहीं क्योंकि आने वाले समय में यह संपूर्ण भारत में बताया जाएगा और बीच में हुआ भी था यह, उसी कारण से धरम का नाश हुआ था भारत से और वो यही था कि नहीं आर्यश्टंग इकमार के अलावा भी कोई दुसरे रास्ते है जनका पालन किया जासता है जिसमें अलग- HOW योग योग बताएग यो योग बताया जाते है यह भी मुक्ती के लिए ही है töो वो नहीं है एक ही मार्ग है मुक्ती का और वो है आर्यश्टांग एक मार्ग इसी आर्यश्टांग एक मार्ग के कारण ही बुद्ध सासन में किसी भी प्रकार के मिध्या नहीं देखिया सकते इसी मार्ग के कारण जब तक ये मार्ग है जब तक ये मार्ग आपको सुनने को आता है अभ्यास में करने के लिए मिलता है जब जब भिक्षु कहेंगा कि आर्यष्टांगी कमार का मुक्ति का मार गए तब तब समझना कि बुद्ध शाहसना जीवित है जिस दिन एक खतम कर दे उस दिन समझ लेना कि वहाँ बुद्ध का शब्द भी नहीं है इसलिए यह आर्यष्टांगी कमार का महायान में नहीं आता इसलिए वहाँ पर मुक्ति नहीं कहीं है वहाँ मुक्ति नहीं यह आर्यष्टांगी कमार के वहाँ मुक्ति है भगवान ने एक सुत्र में कहा है कि भिक्षु बगवान बुद्जी ने कहा है कि भिक्षुओ इस संपूर्ण विश्व में जितने धर्म है याथ जहां भी तुमको यह आर्यश्टांगी कमारगा मिलेगा वही तुमको मुक्ति मिलेगी धर्म यह अरियेश्टांगी किमार के जहाँ भी मिलेगा तुम बहितुमको चत्तार्येटानी पुरी CAN दुसरा कही नहीं मिलेगा तो उसको ध्यार में रखो तो यह हो गया आहार के सब्सक्राने ठीक है फिर कहते हैं कि जब ये आहार के बारे में कोई व्यक्ति अच्छी तरह से जान जाता है जैसे हम बता रहें तो आहार के बारे में जान गए समझो जैसे ये अच्छी तरह से जान जाए इसका कारण क्या होता इससे क्या होता आहार के कारण जो राग जो है द्वेश जो है ठीक दूसरा हाओ डेखने के लिए ही इस परशका अहारा है उसको कौन देख रहा है बताा मैं नहीं समझ सब्सक्राइब मनोंसे इतना का हुआ कि मन में चाहऑ रहे इसका आहर कैसे बहुत मैं नहीं समझ में आ दूर करता है उसकास में मान खतम हो जाता है अविध्या समापत हो जाती है इसी जीवन में सभी दुखों से मुक्त होकर अरद होकर जिवास करता है ऐसे वेक्ति को सारे पुत बंते जी कहते हैं कि वो सम्मादिट्टी से युक्त है सम्मादिट्टी से युक्त होकर सम्मादिट्टी में रुजु पार्ग में आ गया है धर्म को अच्छे से देख लिया है धर्म में आया हुआ वेक्ति तो बिक्षेवे लोग किते हैं साधू बनते हैं, फिर कहते हैं कि बनती क्या होई, यही एक मारग है, और कोई नहीं, तो कहते हैं सिया ऑसो, हा ऑसो हैं, आईशुमान, है और, और मार गए तो क्या? जब कोई दुख को जान जाता है अभी इसमें से यहां से लेकर आगे जितने चीज़ें आएगी वो क्या है पटिच्च समुधपाद में आने वाल एक धर्म है उसको देखते हैं ठीक है क्या कहते है कि अरियसाव को दुखंच पजान आती दुख समुधपाद क्या है इसको जानता है इनको जानने से समझने से मात्र वह बिख्शु स्रोता पने करके भालता है सम्मा देख्टे में हम सीखते हैं न वह सम्मा देख्टे सम्मा वाचा सम्मा का मन्त वहाई से शुरू होती है नहीं सम्मा देख्टे तो यह बता है इसमें इतने भर से तो फिर उसका पुरा विस्तार की दुखा आरी सत्य क्या है तो फिर जाती की दुखा जरापी दुखा व्यादे की दुखो करके वह है उसके बाद में कहा है कि इसका कारण क्या है समुदे क्या है तो कहते हैं कि यह जो तृष्णा है इन चार आरी सत्यों को बनाने के लिए जो तृष्णा है कौन सी या संसार में बने रहने के लिए जो तृष्णा है वो है क्या है यायंतन्ना पोनो भविका यह जो तृष्णा है जो पुनर भाव के लिए काम करती है नंदी राग सहगता उसमें नंदी राग बना हुआ है रट लगी हुई है रट लगी हुई है सरकुलर में घूम रहा है उसमें रट लगी है तत्र तत्रा भी नंदी ने जहां जहां जाएगी वहां वहां सुख वोगती है करके वहां व वहाँ वहाँ आनन्द रेती हैं, देखो न, हम पिछले जन्मों में जानवर के लोई योनी में थे, वहाँ भी जीए मस्त जीवे, वहाँ आनन्द लिये, अपना बच्चा, अपना पेट, अपनी सुरक्षा, अपना घर उसके लिए दरदूद किये, पंची थे, पंची केस मे वहाँ पे दिन भर खाने केस में गए, पंची से बचने के लिए, दूप प्यास से बचने के लिए कोशिश किये, आनन्द ही लिये हैं, निरे में थे हम लोग, निरे में भी उसका आनन्द ही लिये हैं, कहते गया रहे नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, पर फि क्या करें वहां पर उसका अणंदली लेंगे करते समय हर बार क्या कहेंगे कि डुक नहीं चाहिए अब हो गया बहुत दूख बोग लिए और बहुत दुख बोग लें करमत हो दो कि बाहर Houston का भोगना कतम संसार में बने रहने की चाह विभावतन्ना संसार से विच्छेद की दřिश्टना कि यह विभावतन्ना का मतलब यह मत समाझ लेना आई पैं मुक्ति की चाह लिए तैना नहीं अभी है इससकर कहए परन्तु उच्छे दवात्ति रसकार से आने वाला विभव नहीं निभिदा से आने वाला वैराग से जागने वाला निरोद उसके बारे में उसको ध्यान में लगो ठीक है तो यह है इसको दूर करने का मार्ग क्या है तो इसको दूर करने का मार्ग कैसे है इसका निए पर उड़ाने और मुंति इस्से मुक्ती हो जाना हैं गा यह कहते भआ भाम कुछ जाता है तो हूँ पीर कहते हैं वह सो सब्ब सो रागानुसयं पहाया सभी राग के आनुसयं जो लिप्टी हुई बाते हैं उनको दूर कर देता है पटिकानुसयं पटिविनोदित्वाद ये जो क्रोध की भाव है उसको पुर्णता खतम कर देता है दृष्टी का जो बना हुआ है कि मैं ये जो है मैं पुर्णते दुनिया में चले जाओ सभी फिलोसोफिय में चले जाओ ये मैं कहीं नहीं चुपता है इस मैं के बाहर निकलने के लिए ही गुत का दर्म है कहीं पे भी चले जाओ देखो ना आज तक विश्वा में यही कहते रहे हम लोग कि इस आत्मा का परब्रहम वे विलीन हो जाना वहाँ विलीन होने के बाद जन्म नहीं हो का कहते तो है परन्तु किस का कहते है इस आत्मा का वहां पे जन्म याने वहां पे तुम्हारी आत्मा का अस्तित्व है यह अस्तित्व के लिए जो कहा गया है न वो है अस्मी मैं मेरा मेरी आत्मा करके इसलिए बुद्धने का आत्मा लेगा तो इसमें यह अस्तित्व का प्रशनी खत्म हो गया ठीक है तो उसको तब कहते हैं कि वो बिक्षु जब इनको दूर कर देता है तब इसी जीवन में धरम को जानकर वो सम्मादिट्टी से युक्त हो जाता है उसके रिजिद रिष्टी हो जाती है धर्म में आया हो आचल शरद्दा से युक्त कहा जाता है और इस धर्म में धर्मवान मे इस रोटा पर सप्धा गाम्मि अनागाम्मि इस फ्लों में प्रतिस्थे समझा जाता है त्वं ठीड वन्ते लोग मोग कहते हैं साधू 20 पिर कहते deux Oscars कि जरा मरन अंख्च पजानाती जरा और मरन को देखता है जरा मरन समुदय अंख्च पजानाती जरा मरन के हो देखता ए जरा मरन पिर सम्मेकदिष्टी कैसे आती है और इसे दर्दिष्टी वान कैसे कहा जाता है यह तीन चीजे है तो पहला है कि इसको जान जाना सम्मेकदिष्टी है इनको जान जाना सम्मेकदिष्टी है दूसरा है कि इनको क्या जानना कैसे जाकती है तो उसको बताया है कि जरामरन समु यह क्या है उसका विस्तार क्या हो इसके बाद कहा है कि इसके जान लेने से व्यक्ति में क्या परिवर्दन आता है तो क्या कहा है कि उसका राग कतम होता है द्वेश कतम होता है मोह कतम होता है तो क्या होता है धर्म में आया हुआ विक्ति कहा जाता है तीनों तरह से, तो प्रश्न क्या है, याने question क्या है, या फिर समस्या क्या है, समस्या का कारण क्या है, समस्या का कारण का निदान, उसका निदान क्या है, और निदान का फल क्या है, तीनों चारों चीजे इसमें बताई गई है, तो कैसे, कहते हैं, ये जरा मरन क्या है, याने तो कहते है या तेसंग तेसंग सत्तानंं तम्नी तम्नी सत्त निकाए जरा जीर्णता खणडिचंग पालिचंग वलित्त चता आयुनो संहानी इंद्रियानंग परिपाको अयंगुच्चताउंसओ जरा इतने सुद्धर इस बात को हमेशा रतना जितनी भी बाते जरा मरन के समझ में जाती जरा व्यादी मरन के बारे में कई है उसमें कहा गया है या तेसंग तेसंग सत्तानंग उन उन सत्वों का याने विश्व में जितनी भी सत्व है द्रिश्य अद्रिश्य सुपिरियर इंफिरियर जो भी है ब जैसे मनुष्य में हम बुड़ा होते हैं तो हमारे पुरे ये बाकि आ जाते हैं सपेद बाल आ जाते हैं दाथ हिलना शुरू हो जाता है कमर जुग जाती है ये सारी चीज़े होते हैं हम उनको क्या करते हैं चेहरे पे जुर्या पड़ जाती है इसमें लिखा है वह आकों से कम देखना शुरू हो जाता यह सारी चीज़ यह मनścieलों की जरा है कि दिवये लोह की जरा कैसी है दिवय लोग की जरा है कि जिस दिन जरा आती यह उस दिन क्या होता है कि उनके मालाय जो है पिश्पकी मालाय कुमला जाती है मुर्जा जाती है उनके शरीर से दूरगंदा आनी शुरू हो जाती है कि पुन्य का संस्कार कतम हो गया जिससे सुगंदा है वो कतम हो गया तो वो आ जाती है उसका जो प्रसंद प्रसंद भाव है उसके आभा जो है कम हो जाती ह तो उसको देखकर सब दयवतालोग कहते कि अधिब्य भूत्रत तुम्हारे आई यहां से कतम होगे, अवे एक दिवस जिबन बचाए एक ही दिन बचाए तुम्हारे पाट इसके बाद तुम मर जाउंगे तो सब के सब दयवतालोग उसके पास आतर कहते कि देखो दिद्वियो लोग में जन्मा लेना है तो यहां से मरकर जब जाओगे मनुश्य लोग में यहां जाओगे वहाँ पुन्य का सच्चाए करो कुशल धर्म करो उनके साथ भहमत जाना पुन्य करके यहां वापस आओ करें हम जो कहते हैं अगली बा का आयू का उस तरह से तो इसमें क्या कहां गया है मैं जो कह रहा हूं समझ में आ रहा है इसमें कहां है एक एक शब्द का आर्थ समझो क्या कहां है या तेसंग तेसंग सत्तानत उन-उन सत्वों का तम्मी तम्मी सत्व निकाए में उस उस जीवन में जरा बुड़ा होना ज जिर्न हो गया केते हैं पूरानी वस्तों होते ही नोट फटना शुरू जह जाते हैं बाल जढ़ जाते हैं यह क्या है एक एक इसका टूट गया है वह पालिच्चम जर्जूशर में जुर्या पड़ गई है तुट बिखर गया है वलित्त चता दृष्टी से देखने में कुरूपता आ गई है न याने परिपक परिपक पिपाक जैसा हो गया तो समझे आयू नों संहानी आयू शगड जाए इसके बाद बुड़ा होने के बाद आयू अधिक नहीं रहती ना बुड़ाओंने के बाद पता चले आप तो बुड़ाओं के जरजरता आ गई है अभी तो मरना तैह करके समझे जवानी में बड़ा आहंकार रहता है कि मैं तो कभी नहीं मरने वाला सब को मार के मार सब मार जाएंगे मैं नहीं मरूंगा करके रहता है यह जैसे आ जाते हैं उसके बाद पता चलता है तो मरने वाले आजना कर दो उसके बाद संहा आयूनों संहानी आयू का खतम हो जाना इंद्रियानंग परिपांको आखों से दिखना कम हो जाता है कान से सुनना कम हो जाता है नासिका से गंद सुगंद लेना कम हो जा जाता है शरीर से स्पर्श कम हो जाता है मन के विचार का तो उसमें नहीं अधिकतार सोचना चेए परन्तु यह चीज़े हैं इसमें तो यह क्या है आखो से दिखना दुभिल हो जाता है को नहीं कहसे है तो पहिचाननी नहीं करना कम हो जाता है होता है की नहीं इसी को कहतेHeりा अंध्रिय आनंग प्रिभाकमत seems आउइविए जो है वह भी घढ़ जाता है इसको कहते हैं फिर कहते हैं है स्था में हैं महास्ति खतम हो जाना उसके चुत हो जाना चवनता सपाच रश्ट हो गया भेदो बिखर जाना भगना हो जाना अंतरधान गायप हो जाना मच्यू मृत्यू मरनंक मरन कालकिरिया याने कलकिरिया ओगई खंदानंग भेदो यह जो विकर कंद कंद उन्प ayudar है खत्व हो शरीर में जो बचाए सानक सारा गर्मी एटांडियर सब खतम हो गया है वो क्लेवरस निख्ये को शरीर की समपूर्न अवस्था को पार पूर्नत्व में खतम हो गया जीवित इंद्रिय तो है जीवित इंद्रिय जो कहते हैं जीवांत चीवित है इसकी जो इंद्रिय कहते है वो खतम हो गये छेद मुझा इसमें केवल मनुष्य लोग के लिए ने का है अंतरधान अंतर दानों गया कां से इनका समुदय कैसे है, कैसे बनता है, तो कहते है जाती समुदया, जन्म के कारण ही ये जरामर्न है, इसके बगेर नहीं सकते, जन्म है, इसी लिए जरामर्न क्या कहते है, जाती समुदया, जरामर्न समुदय, जन्म के कारण ही जरामर्न होता है, जाती निरोधा, जन्म खतम हो गया तो जराम मरन निरोदो, जराम मरन नहीं आएगा, तो हमारे सारे ही समस्याव की जड़ क्या है, जन्म लेना है, फिर भी, आज भी देखो, जन्म के बारे में कहें कि पुनर जन्म नहीं चाहिए, कैसे हो भाव, चाहिए, चाहिए, कही न कही, हम देखो न, अपने नाम के पिछे कितना जुड़ा रहे पता है कि नाम नहीं चलता डाहेजार वर्षों पहले दान देने वाले लोग कहां किसी का नाम है एक विक्ति का नाम है परन्तु हम बुद्धिव्यार में पंखा दान दे रहे हैं उस पंखे के पत्ती पर अपना नाम लिखा होना चाहिए घर का एड्रेस फोन नंबर और दस्यों जगह होने चाहिए क्यों कि मेरा नाम है तुमने देखा है बुद्धिव्यार हमें ऐसे पता नहीं कैसे दिखाई देते हैं मैं भी था उस दृष्टी से पर जब से देख लिया कि यह सब धर्म में ऐसा है तो उसका छोड़ी दोते अब क् पूरे बुद्ध विहार में दिवाले जो दो तीन तरह से रंगी हुई होती है इस आदमी ने पांच जार रुपे दिये इतने पचांस जार इसने एक लांग देड़ लांग और क्या होता इनके मरने के बाद उनके बेटे बेटिया मैंने आज तर जो देखा है उनके बारे इस तरह से क्या है जन्म के लिए जो बने रहने की जो दृष्टी है बने रहने का भाव है उसका है तो आप लोग सजनों से विशेष्टा है कि अभी चोटी-चोटी चीजों को छोड़ दो जब नाम होना है तो पुन्ये के साथ विन्यार के साथ तो हम सब लेके जा रहे न अपना लेके चलते है देना ही है तुमारे बेटो बेटों-बेटे manufactured को याद करवाना है तो क्या कर आओ उँव को याद कर आओ कि देखो पुन्ये करो मैंने पुन्ये किया तुम भी पुन्ये करो वो यह कर सकते हैं ब्ष instruments लिए पोशिश पर यह जाति-पच्च-चया जरामरन जन्म के कारण ही जरामरन है ये जरामरन को खतम करना है तो क्या करना पड़ेगा आर्य अश्टांग एक मार का पारण तो जब ये समझ जाता है आर्य श्रावद की आर्य श्रावद इस जरामरन को समझ जाता है उसे बोध हो जाता है कि ये जरामरन है इसके कारण क्या होता है कि वह सभी आया हुआ आदमी है आगे बढ़ने मता है अब देखो न सुरोतापन्य जो है जैसे हम कहते हैं शुरोतापन्य की क्या क्या दूर होते हैं सक काइदित्य वीची इच्छा सी लपत पर आउती है उसके दूर हो गए उसे बहुत कोन क्यों से चीज़ों का होता है कि कामरा को पठ लक्षर में जा रहा है तो आत्याते कर्व सक्व हो जाएगा अना अगामी का इस मनुष्य लोग में औरम भागय संचुन जो है जो बांध के रखते हैं या फिर भूतिक लोग में बांध के रखते हैं यह वाले संच कदम हो इसलिए अना अगामी तो वो अना अगामी जनम ही लेता है अवर भागय संच जहा रहते हैं जहां अवर भागय संच हो गया दूर वहां कौन है यहां के संच दूर करके यहां से अपना ब्रह्मलोप में जाता है वहां से आगे तो यह धरम का इस तरह से उपर देश है इसमें से एक और हम आगे बता एक और कारण बता देंगे फिर उसके आगे का सूत्र जो है बाखी का इतना सुदर सूत्र हैं इस मज़्य मेंidents कआए कि सूत्र को तुम दसंग बार पढ़ो तुमारा मन कभी नहीं पढ़ा ही कभी नहीं भर सकता है इस सूत्र का इसमें आनद ही तो कहते हैं कि बंते यह आपने बता है तो समझ में आ गया है इसके अलावा भी कोई है कि पिर कहते हैं कि आरिये साहव को जातिंच पजाना दे इस जन्म को जानते हैं पहले क्या बता है जरामरन जरामरन को क्यों बता है जरामरन से तो इसका कारण क्या बता है जाती बता है अब क्या कहते हैं सारे को जाती को समझ जाता है जाती चपजाना दे जन्म को जान जाता है जाती समुदयंच पजानाती, जाती कैसे बनती है, यह जाती वाली जात नहीं, जाती जन्म वाली जात, जन्म कैसे बनता है, वो, इसका निरोध क्या है, और इसका निरोध गामिनी पटी पना मार्ग क्या है, तो कहते हैं, जब यह कोई वेक्ति इसको जान जाता है, जन्म को जानता है उसके समुदय को उसके निरोद को उसके मार्गों को जान जाता है उतने मात्रसे वह वेक्ति सुरोता पड़ना है तो क्या है करके उसका विस्तार करते हैं यह जाती क्या है करके कहते हैं यह जाती क्या है में उन्हों योनियों में जाती जन्म होना सुन्याती संग्यां का उत्पन्न होना ऑक कनती आ जाना अभी निब्बती भावतीक स्वरूपसिक बनना खंद आनंग पातु भावव यह जो आयतन जो है इनका इकठा हो जाना आयतनानग पटिलांगो आखकान नाकादी जो जो आयतन है हमारे जो इंद्रिया जो है इनका प्राप्त हो जाना अयंग उच्छतावसो जाती जन्म इसी तरह से होता है ठीक है जन्म ये है तो चाहे मनुशलोक में हो चाहे निरे में हो जाहे ब्रामलोक में दिबलोक में हो इसी तरह से जन्म को हम विक्सतारित कर सकते हैं इसके अलावा और क्या बता हो तो वो गर्भ से जन्म लेने वाला भी तो जन्म की अलग-अलग चार अलग-अलग पद्धिया है वो ठीक है उन्म में भी यही चीज़े होती है चार जन्म की पद्धिया आपको पता है न पता है कौन-कौन सी है एक है जलाभूज जलाभूज का मतलब जल में या फिर गर्भ में तो गाय में हो जाए जानवरों में हो जाए मनुशके हो जाए यह इनमें गर्ब में जन्म लिए उसको कहते है जनाब हो जब उसके बाद में होता है अंडज जो अंड़े से जन्म लिए तो मुर्गी हो जाए चिपकली हो जाए डाइनासोर हो जाए यह सब लोग कैसे अंड़े से जन्म लिए तो अंड़े से जन्म लिए उसके बाद में सं सेदज का मतलब होता है कि उश्मा ये गर्मी और ठंडी के सम्मिश्रन से होने वाला तो जो अलगतर इसे जो लार्वी वगेरा से जो फिर गर्मी और उससे जो पोशित होकर जो बनती है या फिर कई बारे साथ पूरी तरह से पैक किया हुए इसमें भी चावल रखा है उसमें रखा है ना तो उसमें पंचे आया है ना किसी कीड आया है कुछ आया है पर तो उस उसमें दबाव जो बन गया, उसमें से पानी जो छुटा है, उसमें से ही विलारवी निकला पीने, न? वो किरे, उनको सब को कहा जिए उसके बाद में कहा गया है, या? ओपपातिक, ओपपातिक मतलई, यहां मरा वहां प्रेदबन के जन्म लिए, तो ऐसे चार प्रकार के जन है, यह सभी जन्म इसी में से आते हैं, जन्म होना, संग्या का आना, उत्पन हो जाना, सभी कही न कही से प्रकट हो जाना, है न? सकंदो का उत्पन होना, अपने आग का आना, चश्को का मिलना, इसे कहते हैं जन्म, यह जन्म हैं, तो जन्म कैसे होता है, कि पच्च्या जन् कारत बहु के होने के कार्द भव जो है उसके होने के कारत यह जाती है पहँ नि रोना ने जाती हिए। इस को खतम करने का मार्ग क्या है और ये अश्ठागी का मार्ग है यही एक है कहते हैं सारी पुत्तबंते जी कि जब कोई श्रावग इसे इस तरह से देखता है जानता है तो क्या होता है कि वह उसके प्रती जो राग द्रेश मोह है उसको दूर करता है दूर करने के बाद वही जान जाता है आर्य श्रावग बनता है सम्मादित्री में आता है धर्म में र आया हुआ वेक्ति कहते आप और मैं चीक है या फिर आप और मैं चीक है हम दोनों इस सद्धर्म के दरवाजे पर खड़े है चीक है हमें अभी सद्धर्म में आया हुआ नहीं कह सकते हम लोग क्या है खट-कटा रहे है दरवाजा भईया वंते जी बता दो बगवान जानना है तो जिस जिस तरह से हो जाया उस तरहे तो अभी दरवाजे से बहारी है तो हमेह संसार के सारे थपड़े मिलते रही है संसार में होने वाली सारी चीजे तिखाई देगी उसके प्रती दस दसमिन में पैर दर देंगे लाइन में खड़े हैं तो परन तो जैसे ही अंदर आ जाए अट्मोस्फिर पूरा चेंज हुजाएगा धर्म में आना वेशा है इसलिए कहते हैं कि अधिक से अधिक साथ जन्म आठवा जन्मरी उसे एक तिकरे जो शुरुतापन जो दरवाजे के अंदर आ गया उसके लिए आसे तकलीव क्या हो सकती है अभी बहांसे धूब आदिस अप्यास वैस खतम होगे अब क्या है कि जो इत धर्म में आया हुआ कहते हैं साधा उसको करते हैं साधु बंते करते हैं क्या बंते ये एक ही मारग है तो जहते हैं नहीं और मारग करते हैं अगले सब्ता ये भव क्या है उसको जानेंगे समझने की कोशिश करेंगे जिसने भव को जान लिया भव का कारण जान जाएंगे एक-एक करके इसमें मार्ग बताए हैं उसको समझने की कोशिश करेंगे तो यह सम्मादिति का प्रथम भाग आप सभी को सम्मादिति को इस तरह से अच्छी तरह से जानने के लिए समझने के लिए इसके बोध के लिए उपकारी हो जाए